नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एशियाई फुटबॉल चैंपियनशिप में सीएम Hemant को चीफ गेस्ट का मिला आमंत्रण। एशियाई फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 में सीएम Hemant सोरेन को बतौर चीफ गेस्ट के रूप में आमंत्रित करने पर अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल के प्रति आभार प्रकट किया गया। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने श्री पटेल को लिखे पत्र में मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित करने के लिए पूरे एआईएफएफ परिवार को हार्दिक बधाई देते हुए धन्यवाद दिया है। उन्होंने कहा कि Jharkhand को फुटबॉल की नर्सरी बनाना है, इसको लेकर सरकार गंभीर है। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि एएफसी महिला एशिया कप 2022 सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट में से एक है। हाल के दिनों में और इतनी बड़ी चैंपियनशिप की दूसरी बार मेजबानी करना देश में फुटबॉल का विकास अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के प्रयासों और दूरदर्शिता का परिणाम है। मौसम अलर्ट, पाँच डिग्री तक पहुँचा पारा। Jharkhand में ठंड से लोगों को फिलहाल राहत नहीं मिलने वाली है। बता दें, गुरुवार को Ranchi का न्यूनतम तापमान जम्मू से भी कम रहा। वहीं राजधानी Ranchi के कांके का पारा एक बार 4.5 डिग्री सेल्सियस पहुँच गया है। मौसम में हो रहे बदलाव से जहाँ लोगों के स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ रहा है, वहीं खेतों में लगे फसल भी इससे प्रभावित हो रहे हैं। बता दें, Ranchi और आसपास के मौसम एक बार फिर 22 जनवरी 2022 से बदलने की प्रबल संभावना है। पश्चिमी विक्षोभ के कारण Jharkhand के कई हिस्सों में 23 और 24 जनवरी को बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि होने की संभावना व्यक्त की गई है। सख्ती बढ़ी तो वित्त आयोग की पैंसठ प्रतिशत राशि हुई व्यय। पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि के व्यय की सुस्त गति से अब Jharkhand उबरने लगा है। बता दें, वित्त आयोग की राशि का खर्च हाल के दिनों में बढ़ा है। इसकी मूल वजह केंद्र सरकार की सख्ती को बताया जा रहा है। हाल ही में पंचायती राज के स्तर पर हुई समीक्षा बैठक में संतोषजनक आंकड़े आए हैं। हालाँकि आधा दर्जन राज्यों का प्रदर्शन अब भी खराब देखा जा रहा है। बता दें, Jharkhand को पिछले और वर्तमान वित्तीय वर्ष के लिए पंद्रहवें वित्त आयोग से कुल तेईस सौ तेरह करोड़ की राशि मिली है। पिछले व वित्तीय वर्ष इस मद में मिली राशि का महज तीन सौ तेरह करोड़ ही व्यय हो सका था, जबकि इस वित्तीय वर्ष दिसंबर तक ग्यारह सौ संतानवे करोड़ व्यय हुआ है। निजी लैब में कोरोना जांच की दर सरकार ने घटाई। राज्य में संचालित निजी लैब में कोरोना जांच के शुल्क में कमी की गई है। बता दें, अब निजी जांच घरों में रैपिड एंटीजन टेस्ट के लिए महज पचास रुपये लगेंगे, जबकि आरटीपीसीआर टेस्ट के लिए तीन सौ रुपये ही लिए जा सकेंगे। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने गुरुवार को इसका आदेश जारी कर दिया है। अपने आदेश में उन्होंने स्पष्ट कहा है कि मरीज के निवास स्थान से आरटीपीसीआर सैंपल संग्रहण किए जाने पर प्रति होम विजिट सौ रुपये अतिरिक्त लिए जाएंगे।
खतियान आधारित स्थानीय नीति नहीं बनी तो 20 को झामुमो छोड़ देंगे अमित महतो। झामुमो के पूर्व विधायक अमित कुमार महतो ने Jharkhand में खतियानधारी आधारित स्थानीय नीति बनाने, नौकरी के लिए शामिल गैर झारखंडी भाषाओं को हटाने और स्थानीय युवाओं को नौकरी देने की मांग की है। बता दें, उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार एक महीने के अंदर इस मामले पर कोई निर्णय नहीं लेगी तो वह 20 फरवरी को झामुमो छोड़ देंगे। पूर्व विधायक का इस आशय का बयान गुरुवार को दिन भर सोशल मीडिया में छाया रहा। इस संबंध में बातचीत के दौरान पूर्व विधायक अमित महतो ने कहा कि झामुमो के संविधान में ही इस बात का उल्लेख है कि 1932 का खतियानधारी ही झारखंडी होगा। दो पहिया वाहन मालिकों का नाम राशन कार्ड से नहीं कटेगा। पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ लेने वाले दो पहिया वाहन मालिकों का राशन कार्ड से नाम नहीं काटा जाएगा। बता दें, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत चार पहिया वाहन मालिक राशन कार्ड धारक होने की अर्हता नहीं रखते। जिसके पास दो पहिया वाहन और राशन कार्ड है, वे इस योजना का लाभ ले सकते हैं। Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को इस योजना की समीक्षा करते हुए स्पष्ट किया। उपायुक्त ने कहा कि कुछ लोग इस योजना को लेकर भ्रम फैला रहे हैं। बता दें, Ranchi जिला में ज़्यादा से ज़्यादा पात्र लोगों को पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ मिल सके, इसके लिए उपायुक्त की ओर से लगातार समीक्षा की जा रही है। Jharkhand में शराब की होगी होम डिलीवरी। Jharkhand में शराब की होम डिलीवरी होगी। बता दें, राज्य सरकार के उत्पाद विभाग ने वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान राजस्व की बढ़ोतरी की योजना पर काम शुरू किया है। इसी योजना के तहत खुदरा दुकानों में शराब की बिक्री के साथ साथ होम डिलीवरी भी होगी। राज्य सरकार ने शराब के जरिए राजस्व की बढ़ोतरी के लिए छत्तीसगढ़ राज्य कॉरपोरेशन लिमिटेड के साथ एमओयू किया है। बता दें, छत्तीसगढ़ सरकार की कंपनी को ही उत्पाद विभाग की नई नियमावली पर काम करने के टास्क के साथ साथ होम डिलीवरी शुरू कराने की भी जिम्मेदारी दी गई है। होम डिलीवरी के लिए अलग से ऐप भी डेवलप किया जाएगा। नक्सलियों का 27 को Jharkhand व बिहार बंद। प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी ने 27 जनवरी को Jharkhand व बिहार बंद का आह्वान किया है। बता दें, Bihar Jharkhand special area committee ने पर्चा जारी किया है। पर्चा में कहा गया है कि भाकपा माओवादियों के एक्सटर्नल रीजनल ब्यूरो कमेटी के सचिव व एक करोड़ के इनामी प्रशांत बोस उर्फ किशन दा व उनकी पत्नी शीला मरांडी को स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने को 21 से 26 जनवरी तक प्रतिरोध दिवस मनाने का निर्णय लिया है। वहीं स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध नहीं कराने पर 27 जनवरी को बिहार एवं Jharkhand बंद बुलाया जाएगा। 12 नवंबर को Jharkhand के सरायकेला एवं पूर्वी सिंहभूम पुलिस तथा अर्धसैनिक बलों की संयुक्त टीम ने चांडिल कांड्रा टोल प्लाजा के पास प्रशांत बोस उर्फ किशन दा व उनकी पत्नी शीला मरांडी को गिरफ्तार किया था।
पुलिस लाइन dumka में एक सौ पचासी करोड़ से होगा कई निर्माण कार्य। पुलिस केंद्र dumka में करोड़ों रुपए से स्टेडियम, भवन, barrack, guest house, parade ground का सौंदर्यीकरण और अन्य निर्माण कार्य किए जाएंगे। बता दें, गुरुवार को पुलिस मेंस एसोसिएशन के प्रयास से Jharkhand police housing corporation limited की टीम ने सर्वे किया है। सर्वे को लेकर Jharkhand police housing corporation limited के अभियंता कुमार पांडे ने बताया कि उपलब्ध जमीन की नपी ले ली गई है। प्रकलन तैयार करने के लिए आगे की कार्यवाही की जा रही है। Jharkhand में बुधवार को छब्बीस सौ सत्रह नए मरीज मिले, जबकि सैंतीस सौ उनहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें, बुधवार को बारह मरीज की मौत भी हुई है। Jharkhand में बुधवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस हजार चार सौ पच्चीस है। भारत में तीन लाख पच्चीस हज़ार सैंतालीस नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख चालीस हज़ार छब्बीस मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बीस लाख ग्यारह हज़ार एक सौ बानवे है। Jharkhand की ताज़ा अपडेट जानने के लिए आज शाम पाँच बजे का वीडियो देखना ना भूले। एचईसी में नियुक्तियों पर रोक लगी, वित्त निदेशक ने आदेश जारी किया। एचईसी में किसी भी तरह की नियुक्ति पर फिलहाल रोक लगा दी गई है। बता दें, कंपनी के तीनों प्लांट एचएमबीपी, एफएफपी और एचएमटीपी में जितने कर्मी कार्यरत हैं उन्हीं से काम लिया जाएगा। एचईसी मुख्यालय में भी कर्मी नहीं बढ़ाए जाएंगे। प्रबंधन नए मैन पावर के लिए राशि उपलब्ध नहीं कराएगा। इसे लेकर एचईसी के वित्त निदेशक अरुंधति पांडा ने आदेश जारी किया है। बता दें, अपने आदेश में उन्होंने कहा है कि 20 दिसंबर 2021 तक मैन पावर को लेकर तैयार चार्ट के अलावा कोई नई नियुक्ति किसी भी स्तर पर नहीं होगी। हथियार के साथ गुमला में मुखिया सहित सात गिरफ्तार। गुमला जिला के जारी थाना की पुलिस ने अवैध हथियार रखने के मामले में चैनपुर प्रखंड के एक मुखिया सहित सात लोगों को गिरफ्तार किया है। बता दें, पुलिस ने इन लोगों के पास से तीन कट्टा, एक सिक्सर, एक मिस फायर गोली समेत चार जिंदा गोली भी बरामद किया है। वहीं गिरफ्तार आरोपियों में से एक आरोपी का संपर्क नक्सलियों से है। इस बात की जानकारी एसपी डॉक्टर एहतेशाम वाकरीब ने पत्रकारों को दी। आदिम जनजाति के मरीजों को बाइक एम्बुलेंस की सुविधा के लिए होगा ऐप लॉन्च। Jharkhand में आदिम जनजाति समुदाय के लिए बाइक एम्बुलेंस योजना स्वीकृत हो गई है। बुधवार को इसकी जानकारी देते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि Jharkhand के विभिन्न जिलों में आदिम जनजाति के लगभग पचहत्तर हजार परिवार हैं। ग्रामीण इलाकों में सुविधाएं और संपर्क व्यवस्था सुदृढ़ नहीं रहने के कारण गंभीर बीमारियों से पीड़ित आदिम जनजाति समुदाय के लोगों, खासकर गर्भवती महिलाओं और बुजुर्गों को त्वरित अस्पताल पहुंचाना मुश्किल हो जाता है। इसे देखते हुए यह योजना शुरू की गई है।
कोचिंग खोलने की मांग को लेकर राज्यपाल को ज्ञापन सौंपा। कोचिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रदेश सचिव रितेश सिंह ने बुधवार को राज्यपाल रमेश बैस को ज्ञापन सौंपकर कोचिंग संस्थाओं की आर्थिक एवं मानसिक स्थिति से अवगत कराया। उन्होंने 50 प्रतिशत क्षमता के साथ कोचिंग संस्थाओं को पुनः खुलवाने को लेकर सरकार से बात करने का आग्रह किया। बता दें, रितेश सिंह ने बताया कि पिछले लगभग दो वर्षों से कोरोना के कारण शिक्षा क्षेत्र को सर्वाधिक नुकसान उठाना पड़ा है। प्रशासन के आदेश से स्कूलों एवं कोचिंग संस्थानों को अधिकांश समय के लिए बंद करना पड़ा है। Jharkhand के तकनीकी छात्र छात्राओं को सरकार देगी पंद्रह हजार से लेकर एक लाख रुपए तक की प्रोत्साहन राशि। Jharkhand सरकार द्वारा राज्य के मेधावी छात्राओं को राज्य से बाहर व राज्य के तकनीकी शिक्षण संस्थाओं में अध्ययन कर रही छात्राओं को प्रोत्साहन राशि देने की योजना लागू की गई है। बता दें, इसके तहत छात्राओं को पंद्रह हजार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक की राशि दी जाएगी। उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा इस संबंध में गाइडलाइन तैयार किया गया है। इसके तहत राशि उपलब्ध कराने की जिम्मेवारी Jharkhand यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी को दी गई है। जेयूटी के माध्यम से लाभुक छात्राओं को प्रोत्साहन राशि सीधे उनके बचत खाता में जमा कर दिया जाएगा। Jharkhand में कुपोषण से जंग की तैयारी, पीडीएस दुकानों में मिलेगा फोर्टिफाइड चावल। कुपोषण व एनीमिया को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने पायलट प्रोजेक्ट के तहत Jharkhand समेत पंद्रह राज्यों में पीडीएस दुकानों से फोर्टिफाइड चावल बांटने की योजना शुरू की है। बता दें, वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस से पूरे देश में इस योजना को लागू किया जाना है। Jharkhand में भी इसको लेकर तैयारी की गई है। पहले चरण में कुपोषण से ज़्यादा प्रभावित इलाकों में इसकी शुरुआत करने की योजना है। फिलहाल पायलट प्रोजेक्ट के तहत खाद्य आपूर्ति विभाग ने पूर्वी सिंहभूम के धालभूमगढ़ और चाकुलिया प्रखंड की पीडीएस दुकान से फोर्टिफाइड चावल देने की शुरुआत की है। लोहरदगा में स्वेटर उत्पादन केंद्र का उद्घाटन। लोहरदगा के उपायुक्त दिलीप कुमार टोपियो द्वारा सेन्हा प्रखंड कार्यालय परिसर में स्वेटर उत्पादन केंद्र का उद्घाटन किया गया। बता दें, इस केंद्र में सिलाई मशीनों का अधिष्ठापन एससीए मदद से किया गया। इसकी लागत चौंतीस पॉइंट छः जीरो लाख रुपए है। उद्घाटन के मौके पर उपायुक्त ने कहा कि इस उत्पादन केंद्र के खुल जाने से यहाँ के स्थानीय महिलाओं को काफ़ी मदद होगा। जो महिलाएं इस स्वेटर उत्पादन केंद्र से जुड़ी है उन्हें अधिक से अधिक संख्या में स्वेटर का उत्पादन करना होगा। बता दें, स्वेटर को अन्य जिलों में भी भेजा जाएगा। dumka में पीडीएस डीलर की पीट पीट कर हत्या। Jharkhand में एक बार फिर सनसनीखेज वारदात को अंजाम दिया गया। बता दें, dumka के हंसडीह थाना क्षेत्र के धनवे गांव में एक जन वितरण प्रणाली दुकान के संचालक की पीट पीट कर हत्या कर दी गई। पुलिस सूत्रों ने गुरुवार को यह बताया कि dumka जिले के हंसडीह थाना क्षेत्र के धनवे गांव से जन वितरण प्रणाली दुकानदार अशोक कुमार मंडल बुधवार की देर रात अपनी पीडीएस की दुकान बंद कर घर लौट रहा था। इस बीच अज्ञात अभ्यर्थियों ने उसकी जमकर पिटाई कर दी, बुरी तरह जख्मी कर दिया। स्थानीय लोगों ने अशोक की घायलावस्था में सड़क के किनारे होने की सूचना दी। इग्नू और कौशल विकास मंत्रालय के बीच एमओयू। इग्नू और कौशल विकास मंत्रालय भारत सरकार के बीच एक एमओयू हुआ है। इसके तहत 500 प्रधानमंत्री कौशल केंद्र, 3000 आईटीआई और 32 राष्ट्रीय कौशल प्रशिक्षण संस्थान के छात्रों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने का अवसर दिया जाएगा। बता दें, छात्र इग्नू से तीन वर्षीय स्नातक कोर्स कर सकते हैं। यह जानकारी इग्नू के वरीय क्षेत्रीय निदेशक डॉक्टर शुभकांत मोहंती ने दी है। धन्यवाद।